हाँ जी, सेकंड क्वेश्चन देखिए जी। एक खिलाड़ी को व्यायाम से पहले और बाद में क्या खाना चाहिए और पानी के सेवन के बारे में आप क्या कहेंगे? आंसर, व्यायाम के पहले, दौरान और बाद में सही भोजन आपके खेल के शीर्ष पर प्रदर्शन करने के लिए महत्वपूर्ण है। पहले, दौरान और बाद में अपने कसरत और प्रतियोगिताओं को बढ़ावा देने में सहायता के लिए यहाँ कुछ पोषण युक्तियाँ और विचार दिए गए हैं। व्यायाम से पहले खाना। किसी बड़े खेल प्रतियोगिता या कसरत से पहले भोजन करने से आपको अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने में मदद मिलेगी। यहाँ पूर्व व्यायाम पोषण को अनुकूलित करने के लिए कुछ तरीके दिए गए हैं। पाचन और ऊर्जा की उपलब्धता को अनुकूलित करने के लिए कार्बोहाइड्रेट्स युक्त प्रोटीन में मध्यम और वसा और फाइबर में कम भोजन करें। लंबी कसरत या प्रतियोगिता तक के घंटों में तरल पदार्थ का सेवन करके निर्जलीकरण को रोकें। व्यायाम से एक चार घंटे, एक से चार घंटे पहले खाने के लिए भोजन के विचार। पटाखों पर पीनट बटर और शहद, फल और दही स्मूदी, कम वसा वाला पनीर, दही प्लस ग्रेनोला प्लस फल, हैमबर्गर या चिकन को होल व्हीट बन पर रखें। व्यायाम से तीस से साठ मिनट पहले उपभोक्ता के लिए खाद्य पदार्थों के लिए विचार। फल का एक टुकड़ा, साबुत अनाज पटाखे, स्पोर्ट्स ड्रिंक अगर आपका आखिरी भोजन तीन घंटे पहले था, स्पोर्ट्स जेल, स्पोर्ट्स बार, सेब की चटनी की तरह फल प्यूरी पाउच। व्यायाम के दौरान भोजन करना। बेहतर प्रदर्शन और रिकवरी के लिए जल्दी और अक्सर ईंधन उपलब्ध कराएँ। साठ मिनट से अधिक की सहन शक्ति वाले व्यायाम के लिए प्रति घंटे तीस से साठ ग्राम कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करने का प्रयास करें। निर्जलीकरण को रोकने के लिए गतिविधि के दौरान तरल पदार्थ का सेवन करें। सही मात्रा और खाद्य पदार्थों के संयोजन को निर्धारित करने के लिए करने के लिए प्रयोग तरल पदार्थ, खेल खाद्य पदार्थ, संपूर्ण खाद्य पदार्थ जो आपको बनाए रखेंगे और जठरांत्र संबंधी समस्याओं को, जठरांत्र होता है मतलब पेट में कुछ जलन वगैरह ना क्रिएट करे, समस्याओं को कम करेंगे। विस्तारित अभ्यास के लिए पहले पंद्रह मिनट के भीतर ईंधन भरना शुरू करें। तेजी से अवशोषण के लिए कार्बोहाइड्रेट युक्त खाद्य पदार्थों के साथ तरल पदार्थों का सेवन करें। Carbohydrates, glucose, sucrose, fructose fructose के एक से अधिक स्रोत वाले उत्पाद तेजी से अवशोषित होंगे, जैसे खेल पोषण उत्पाद जिनमें कार्बोहाइड्रेट इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। पेय, जेल, बीन्स, चबाना, आसानी से पचने वाले कार्ब युक्त खाद्य पदार्थ जैसे केला, सूखे मेवे, स्पोर्ट्स बार और ग्रेनोला। चलिए नेक्स्ट, व्यायाम के बाद भोजन करना। लंबी कड़ी कसरत, खेल या प्रतियोगिता के बाद ठीक होने के लिए भोजन करना बहुत महत्वपूर्ण है। यह पोषण।
यहाँ यहाँ पोषण वसूली के लिए कुछ सुझाव दिए गए हैं। प्रशिक्षण या प्रतियोगिता के एक घंटे के भीतर नाश्ता या भोजन करें। व्यायाम करने से पहले और बाद में अपना वजन यह जानने के लिए ले कि कितना तरल पदार्थ फिर से भरना है। अपनी मांसपेशियों को क्षति और ऊतकों की मरम्मत करने और मांसपेशियों के प्रोटीन संश्लेषण को प्रोत्साहित करने में सहायता करने के लिए 15 से 25 ग्राम उच्च गुणवत्ता वाला प्रोटीन खाएं। चलिए जी, इसी के साथ ये भी सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है।